नमस्कार। इसको आप पहचान गए होंगे। अमरूद, इसका ज़्यादा परिचय देने की आवश्यकता नहीं है। अमरूद की पत्तियाँ हैं और अमरूद खाने के फ़ायदे से आप अवगत हैं। आज आपको थोड़ा सा इनकी पत्तियों में क्या क्या होता है, क्या नहीं होता है, उस संबंध में कुछ ज़िक्र कर रहा हूँ। अमरूद की पत्तियाँ भी उतने ही फ़ायदेमंद होती हैं जितना कि अमरूद फल के रूप में होता है। अमरूद में, अमरूद की पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों, गुण होते हैं, जो कि हमारे संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। थोड़ा सा ज़िक्र मैं एंटीऑक्सीडेंट का कर देता हूँ कि एंटीऑक्सीडेंट होते क्या हैं। क्या है कि ऑक्सीकरण की प्रक्रिया को बंद करने वाले घटक जो होते हैं, जो अणु होते हैं, उनको कहते हैं एंटीऑक्सीडेंट। कोशिकाओं का ऑक्सीकरण न हो, कोशिकाओं को क्षति न पहुँचे, इसलिए हम एंटीऑक्सीडेंट पदार्थों को खाते हैं। एंटीबैक्टीरियल आपको पता ही है, बैक्टीरिया के प्रभाव को जो ख़त्म करते हैं, और एंटी इन्फ्लेमेटरी का ये है कि जो सूजन वर्धक बीमारियाँ जो हमारे अंदर होती हैं, जैसे गठिया या कभी और भी कई प्रकार की सूजन वाली जो बीमारियाँ होती हैं, उनमें ये सहायक होता है। आज अमरूद की पत्तियों के थोड़े से फ़ायदे क्या क्या हैं, उसके बारे में ज़िक्र कर कर रहा हूँ। ये वज़न घटाने में बहुत सहायक होता है। उसका कारण ये है कि इसमें डाइटरी फाइबर होता है, फाइबर से भरपूर होता है ये। और जब हम इन, इसको खाते हैं, माने पत्तियों को खाएँगे हम जब, तो हमें क्या है कि भूख जल्दी जल्दी नहीं लगेगी। और जो जो भी हम खाना खाते हैं उसको पचने में हमें समय लगता है। जब हम खाना खाएँगे तो उसको पचने में हमें समय लगता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बार बार हमें खाने की आवश्यकता नहीं होगी। और जब हमें बार बार खाने की आवश्यकता नहीं होगी तो क्या होगा कि हमारा वज़न स्वतः ही कम होने लगेगा। दूसरा क्या है कि इससे डाइजेशन की प्रक्रिया बहुत स्मूथ रहती है, मेटाबॉलिज्म सही रहता है। एक और चीज़ है इसमें इसमें आयरन की भरपूर मात्रा होती है और आयरन एक आवश्यक तत्व है हीमोग्लोबिन के लिए, खून का जो मूल तत्व है उसके लिए, हीमोग्लोबिन के लिए। हीमोग्लोबिन क्या करता है कि शरीर में जो ऑक्सीजन जब हम फेफड़ों से लेते हैं और शरीर खून के रास्ते शरीर के प्रत्येक सेल तक ऑक्सीजन को पहुंचाता है।
और जब प्रत्येक सेल तक हमारे ऑक्सीजन पहुंचेगी तो सेल ज़िंदा रहेंगे, प्रत्येक कोशिका हमारी ज़िंदा रहेगी और आयरन की पूर्ति होती रहती है, क्योंकि आयरन अमरूद के पत्तों में बहुत होता है और जिस कारण हीमोग्लोबिन की मात्रा हमारी मेंटेन रहेगी और हमें एनीमिया जैसी बीमारियाँ होने की भी आशंका कम रहेगी।